हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज आपसे बात करूँगी कि अब देखिए गर्मी का मौसम आ गया, सर्दी के जो प्लांट्स हैं वो जा रहे हैं, तो अब हमें कौन-कौन से प्लांट्स हैं जिनके बहुत आसानी से हम बीज जो हैं वो कलेक्ट कर लें और अगले मौसम के लिए वो हम रख लें और फिर हम दिवाली के बाद उन सीड्स को लगाएँगे। तो सबसे पहले चलिए मैं शुरुआत करती हूँ, आपको ये दिखाती हूँ। सबसे पहले ये देखिए, ये है अलाइसम, है ना। अलाइसम के देखिए इस तरह से ये सूखना शुरू हो रहे हैं ये, और आपको मैं ये दिखाऊं, ये ये देखिए ये सूखना शुरू हो रहे हैं। तो ये जो छोटे-छोटे गोल-गोल आपको दिख रहे हैं ये बीज हैं, इनके अंदर बीज हैं, मतलब आप इनको भी लगाएँगे तो पौधा लग जाता है। ये देखिए ये जो है ना ये है, ये देखिए ये मैंने तोड़ा, ये धनिया जैसा चपटे चपटे ये बीज दिख रहे हैं आपको, ये देखिए ये है ना। तो ये इसके बीज हैं जो, तो इनको आप ऐसे सूखे हुए पोर्शंस को उठा के बस, और कुछ नहीं करती हूँ मैं तो, ये जो है ना इनको कलेक्ट कर लेती हूँ। अभी तो ये कम है, अभी जिनमें ज़्यादा बीज होते हैं ना ऐसे, ये देखिए ऐसे, अभी तो ग्रीन है थोड़े, ये भी ब्राउन हो जाएगी ना बीज की डंडी इस तरह से, तो ये सीड्स को कलेक्ट करके रख लेंगे। या जैसे ये ग्रीन है डंडी, ये ब्राउन हो गए हैं तो उठा के रख लें, सुखा दें एक दो दिन आप, तो ये भी ब्राउन हो जाएँगे। तो ये आपके ऐसे ये सीड्स ऐसे कलेक्ट हो जाते हैं, है ना। ये इस तरह से आपके ये ऐसे ये सीड्स आपके कलेक्ट हो जाते हैं। तो ऐसे आप अलाइसम के सीड्स कर लें कलेक्ट। सूखना शुरू हो गया अब अलाइसम, तो अब इसके सीड कलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए गेंदे में ऐसे बस जो आपको सूखा दिखता है ना फूल, उसको ऐसे रख लें, बस ऐसे फ्लावर ही रख लें आप। अगले सीजन में जब हमें लगाना होगा तो इस फ्लावर को ओपन करेंगे और ये देखिए ये भले ही पत्तियां भी फेंक देंगे साथ तो कुछ नहीं है, जो काले काले दिख रहे हैं ना ये इसके सीड्स हैं, मैं यहीं डाल देती हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप गेंदे के सीड्स कलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए ये जिरेनियम है, जिरेनियम के जैसे अभी ऐसे ही ना ये फ्लावर ऐसे सूख गए हैं, तो मैं टच कर रही हूँ ना तो ये फ्लावर भी सूखे हुए हैं। तो आप ऐसा करें जैसे ये है, इसको ना जैसे अब ये सूख गया है ना तो इसको आप किसी थैली से ऐसे ढक दें। मैं भी अभी ऐसे ही करूंगी, पॉलीथीन से ऐसे ढक दें। इसके क्या होते हैं सीड्स फटाफट उड़ जाते हैं, उनके साथ छोटे-छोटे बाल लगे होते हैं, तो जब तक आपको पता चलता है वो दोपहर में हवा चलती है वो उड़ उड़ा जाते हैं। तो इसके ऊपर पॉलीथीन डाल दें। वैसे मैंने ना कल कलेक्ट किए थे, वो उनमें थैली नहीं बांधी हुई थी, फिर भी वो मुझे बाई चांस मिल गए। इनमें अब मैं थैलियां ऊपर बांधूंगी तो वो मैं आपको वो भी ऐड कर दूंगी इसमें, आप देख लें किस तरह के सीड्स होते हैं इसके।
साल्विया के भी देखिए अब ये सीड जो है ये फ्लावर्स जो हैं वो सूखने लग गए हैं। तो ऐसे जैसे जो ये फ्लावर्स सूख जाते हैं ना, देखिए इनको आप कलेक्ट करें और इनको जब आप इनके बेस में आपको सीड्स मिलेंगे। अभी आपके पास टाइम नहीं है तो खाली फ्ला ये देखिए, ये ये देखिए ये सीड्स दिख रहे हैं आपको, ये ये ऐसे साल्विया के सीड्स आप ऐसे सूखे जो फूल हैं, और टाइम नहीं है तो सूखे फूल ही एक बार रख लें और बाद में इसमें से निकाल लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये साल्विया के ऐसे आप सीड्स कलेक्ट कर लें। ये देखिए इस तरह से साल्विया के सीड्स कलेक्ट हो जाएंगे। देखिए डायंथस के भी जब फूल सूख जाते हैं ना, तो मैंने अभी इनकी ना उस दिन कटिंग कर दी क्योंकि मुझे पौधे ही बचाने थे, लेकिन इसके सीड भी आप बचा सकते हैं। इसका ये देखिए ये जो ये जो सीड्स होते हैं, ये जो ये फूल है ना, ऐसे जब ये फूल सूख जाएंगे, ये पौधे पे लगे लगे ना ये चीज़ ब्राउन हो जाती है, ये जो ग्रीन दिख रही है, तो उस टाइम फिर आप इसको कलेक्ट कर लें, ब्राउन हो जाए तब, और फिर इसके अंदर यहाँ से आपको सीड्स निकलते हैं। ये जो दिख रहा है ना, ये ये यहाँ ये सारे सीड्स हैं, ये ग्रीन पोर्शन दिख रहा है, इसमें सारे में सीड्स हैं। जब ये सूख जाएगा तो ये सीड्स निकलते हैं इसमें से। अभी ये हरा है तो इसको सूखने का इंतज़ार करें, जब ये सूख जाए, मेरे को अगर कोई दिखता है बीच में सूखा हुआ तो आपको दिखा दूंगी। देखिए ये ऐसे सूख जाता है और जब हम इसको ऐसे ओपन करेंगे तो ये जो हम मैंने आपको दिखाया था, इसके बीज बहुत बारीक बारीक होते हैं। देखिए डायंथस के ये दिख रहे हैं आपको काले काले बिंदियां सी, ये ये इतने बारीक बारीक सीड्स होते हैं। ये जो मैंने बीच में आपको दिखाया था ना पोर्शन, उसमें से निकलते हैं ये ऐसे, देखिए। तो कहीं आपको गार्डन वगैरह में जहाँ लगते हैं ना, तो ऐसे इनके फूल तोड़ के ले आए, तो उसके अंदर से आपको, अगर आपको कुछ भी नहीं समझ आता ना, तो एंड में जब लगाने हो फूल को ऐसे क्रश करके यूं बिखेर दो जमीन में। अलग से सीड निकालने नहीं आ रहे हैं तो फूल को अच्छी तरह ऐसे क्रश करके और जमीन में बिखेर दो, अपने आप पौधे लग जाएंगे। अब देखिए पिटूनिया की बात करते हैं। पिटूनिया में इतना सूख गया है ये पौधा, इतना भी आप इंतजार करते हैं, अच्छी तरह पौधा जब सूख जाता है तो ये देखिए फूल के नीचे का ये जो पोर्शन है ना, ये देखिए, ये यहाँ ये फूल, उसके नीचे जो हरी पत्तियां होती हैं वो, और उसको भी अगर हम हटाते हैं, ये देखिए ये है सीड्स, ये सीड पॉड है इसका। और ऐसे देखिए, ये देखिए ये पिटूनिया के सीड्स हैं। अब मैं आपको थोड़ा और अच्छी तरह बताती हूँ। तो ये देखिए, ये जैसे ये फूल है, फूल भी सूख गया है, ठीक है, ये देखिए अब ये फूल हमने ऐसे हट गया, देखिए, और ये फूल के नीचे ये दिख रहे हैं आपको, ये देखिए ये इसको अगर हम इसको ही रख लो बस आप, अगले सीजन में इसको ऐसे किया, मिट्टी के ऊपर ऐसे कर दोगे तो ये देखिए, देख रहे हैं ये सीड्स हैं पिटूनिया। तो ऐसे हमें पिटूनिया के, मैंने भी ये रखा हुआ है, इसके सीड्स कलेक्ट करूँगी। ये देखिए ये डाइमॉर्फो है, अब इसके भी प्लांट जो है सीजन जा रहा है, कुछ बहुत सूख रहे हैं, नई बर्ड्स भी आ रही हैं, अभी भी आ रहे हैं, लेकिन इसके ये देखिए, ये जैसे ये वाला पौधा सूख गया है, अब इसमें देखिए ये ये देखिए ये सीड्स हैं, ये देखिए इसके ये वाले, ये इनको आप ऐसे ही तोड़ के रख लें, देखिए ऐसे ही तोड़ के रख लें। ये मैं भी कलेक्ट कर लेती हूँ, ऐसे ही रख लेते हैं इनको। ये देखिए, देखिए जब फूल खिल जाता है ना तो पत्ते और फूल गिर जाते हैं, तो ये जो नीचे का पोर्शन बच जाता है ना, ये देखिए ये ये लगा हुआ रह जाता है। इसको जब ये सूख जाए, ब्राउन हो जाए, तो हमें ये देखिए इसमें दिखाती हूँ, ये देखिए इसको तोड़ना है। ये फ्लावर निकल गए हैं, उसके बाद ये जो नीचे का पोर्शन बचा हुआ है इसको देखिए ऐसे लेना है हमें। ये देखिए अगर आप इसको टाइम से नहीं लेंगे ना, गीला नहीं लेना है, लेना सूखा ही है लेकिन थोड़ा टाइम से लेना है। अगर देर कर देंगे तो ये उड़ जाते हैं, ये नेचुरल मैकेनिज्म होती है। अब देखिए इसके अंदर ये सीड्स हैं, ये इसको अगर हम ऐसे करते हैं, देखिए इसमें दो तरह की आते हैं, ये डाइमॉर्फोथिका भी इसको इसीलिए कहा जाता है। इसमें दो तरह की बर्ड्स आती हैं। देखिए वो जो मैंने अभी दिखाए थे वो सीड्स नहीं थे, वो बारीक बारीक थे। ये हैं सीड्स, देखिए इसके, ये किसी किसी बर्ड में मिलेंगे, किसी में नहीं मिलेंगे। तो आप इसकी बर्ड्स इकट्ठी करें और जो है वो उनमें ऐसे मोटे मोटे सीड जिसमें मिलते हैं, देखिए इसमें भी एक मोटा सीड निकला है, ये देखिए ये वाला। तो ऐसे ये जो मोटे मोटे सीड्स हैं ना, आपको इन मोटे मोटे सीड्स को कलेक्ट करना है। ये दो तरह के आएंगे, किसी में मोटा सीड आएगा और किसी में नहीं आएगा। ये देखिए इसमें ये है, तो आपको जिसमें मोटे सीड्स हैं वो कलेक्ट करने हैं। देखिए ऐसे ये मोटे मोटे सीड्स हमें कलेक्ट करने हैं इसके, ये वाले, ये। अब देखिए अलग करके सीड्स ऐसे हैं, इनको सुखा लें एक दो दिन और फिर थोड़ा सा राख इसके ऊपर लपेट के और रख लें। अब देखिए डॉग फ्लावर में ये जब डॉग फ्लावर ऐसे सूख जाते हैं ना, देखिए ये मैं उतार रही हूँ, ये देखिए सूख जाते हैं ना, ये ऊपर का अपन फूल हटा देते हैं। ये जो चीज बच जाती है ना नीचे, ये इसमें सी देखिए ये कैसे झड़े जा रहे हैं, इसमें ये निकले भी जा रहे हैं, ये देखिए ऐसे करके इसमें से आप ऐसे इसको ऐसे तोड़ के इसमें से सीड्स निकाल लें। ये सारे डॉग फ्लावर के सीड्स हैं, देखिए इस तरह से ये आप डॉग फ्लावर के सीड्स को इकट्ठा कर लें। ये देखिए।
ये देखिए, ये डॉग फ्लावर के सीड्स इकट्ठे हो गए। अगर आपको पहचानने में दिक्कत होती है ना तो ये फलियाँ ही एज सच, जैसे ये फली मैंने तोड़ी है, ये फली, ये वाली, ये पोर्शन, ये इसको ही एज सच आप रख लें। इसमें निकलते तो रहेंगे लेकिन साथ में इनको भी रख लें कुछ को, ताकि आपको बाद में आइडेंटिफाई हो सके कि ये डॉग फ्लावर के सीड्स हैं। ये देखिए अभी भी हैं इसमें लगे हुए। देखिए गर्मी में ये हाल है, देखिए ऐसे मुरझा रहे हैं, अभी पानी देना था। ये देखिए इसका ऐसा ये जो सूखा फूल होता है ना, इस फूल को ऐसे ले लें, इसको रख लें। और जरबेरा को जो देखिए ये, ये देखिए अभी ये अच्छी तरह सूखा नहीं है, जब ये अच्छी तरह सूख जाता है तो यहाँ पे भी बाल बाल से और बीज बीज से दिखाई देते हैं आपको। तो आप ऐसे फूल ले लें, आप उसको खोलेंगे ना तो जैसे ये देखिए इसमें आपको अंदर बीज दिखाई देते हैं। अभी तो ये ऐसे लग रहे हैं, ये देखिए ये, ये पोर्शन बीज का दिखाई देता है इसमें। और जब ये पूरा पक जाता है ना तो आपको वाइट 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 बाल बाल और ब्लैक फ्लावर ब्लैक बीज अपने आप दिखाई देते हैं जब ये अच्छी तरह सूख जाता है। ये सूखा हुआ नहीं है, किसी दिन मैं शॉर्ट बना के दिखा दूंगी अगर पूरा सूखा हुआ फ्लावर मुझे मिल गया तो। ये देखिए जरबेरा में ये नीचे आपको ये जो बाल बाल दिख रहे हैं ना, ये ये सीड्स हैं बाल बाल वाले, ये ये इनको कलेक्ट कर लें आप ऐसे। और ये दिख रहे हैं ना बाल बाल जितने भी दिख रहे हैं, ये सीड्स के साथ लगे हुए होते हैं बाल। तो ये आप बस ये बाल वाला पोर्शन ही आपको देखना है, ज्यादा डिटेल में मत जाएं तो भी। ये देखिए ये थाइमोफिला है, देखिए ये कितने प्यारे हैं, उधर से धूप आ रही है इसलिए उस तरफ जा रहे हैं। देखिए कितने प्यारे हैं ये। और इनके भी जब सीड सूख जाते हैं ना फ्लावर्स, ये देखिए जैसे ये फ्लावर सूख गया है देखिए, तो इसके नीचे ये जो दिख रहे हैं ना आपको बाल बाल से, ये ये इसमें ये सीड्स होते हैं, ये ये बस ये ये सीड्स हैं इसके। ये ऊपर बाल है, नीचे जो डॉट है वो सीड है। बस इनको आप ऐसे कलेक्ट कर लें, मतलब ऐसी पॉड्स को ही कलेक्ट करके रख लें। और जब आपको लगाना हो ना दिवाली के बाद, ये थोड़े लेट खिलते हैं ऐसे। थाइमोफिला जो है ना ये बाकी फ्लावर्स के साथ जल्दी नहीं खिलते, देखिए अब ये लेट खिल रहे हैं। एक तरह से इनको मैं को लगता है कि ये समर फ्लावर भी हैं, कि ये अभी खिल रहे हैं, अभी एक महीने तक खिलेंगे बस। तो ये लेट विंटर्स में खिलते हैं, फरवरी में खिलते हैं एक्चुअली, फरवरी के सेकेंड हाफ में। देखिए सिनेरेरिया इस टाइम मेरे पास है नहीं, ड्राई हो गए, मैंने फेंक दिए। तो सिनेरेरिया जो है वो उनके सीड्स मैं लास्ट ईयर के आपको फ्लावर दिखा देती हूँ, ये सिनेरेरिया होते हैं। और इनके भी जब ये फ्लावर सूख जाते हैं ना तो ऐसे हेयर बाल बाल से आपको दिखाई देते हैं। बस उस एरिया को इकट्ठा कर लें जो बाल बाल से हैं, उनके बाल हर जो हेयर होता है उसके बेस में एक सीड होता है, क्योंकि ये सीड नेचर का एक मैकेनिज्म है कि हर सीड के, ज़्यादातर हर सीड के साथ नहीं, आ, कुछ ना कुछ उड़ने का सिस्टम अटैच होता है। तो ये हेयर जो होते हैं ये उड़ने का सिस्टम अटैच होता है, तो वो सीड्स होते हैं, तो उनको आप ले लें, कलेक्ट कर लें।
ये देखिए प्लास्टिक फ्लावर है, ये मैं नर्सरी में गई थी तो नर्सरी में मुझे सूखा हुआ मिला, लाई हूँ। इसकी देखिए नीचे की तरफ ये ब्लैक ब्लैक जो दिख रहे हैं, ये जो ब्लैक ब्लैक दिख रहे हैं ये इसके सीड्स हैं। और देखिए यहाँ नीचे भी गिर गए, अभी मैं फ्लावर कर रही थी, देखिए ये नीचे भी इसके सीड्स गिर गए हैं। तो ये इस तरह से प्लास्टिक फ्लावर के भी सीड्स आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.